हेलो दोस्तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार आज मैं आपको बताऊंगी घर में सबसे शुब पोधे कौन से होते हैं जो आप लोग लगा सकते हो दोस्तों यह तो घर में बहुत सारे पोधे लगाये जाते हैं लेकिन कुछ खास पोधे होते हैं जो घर की सुख शान्ती के लिए लगाये जाते हैं यह है दोस्तों शमी का पोधा जो शनी महराज को चड़ता है यह घर में सबसे ज़्यादा लगाया जाता है इसे आप पूरव दिशा में लगा सकते हो ये सबसे ही शुब पोधा होता है इसके बाद दोस्तों दूसरे नमबर पे ये तुलसी का पोधा है दोस्तों ये भी बहुत ही पादे मन रहता है और घर की पूरव दिशा में इसको लगाना चाहिए ये हमें पूरी तरह से ऑक्षीजन भी देता है और हमारे घर में शुक्षांती को भी बनाए रहता है इसलिए इसको अपने घर में लगाना सबसे जरूरी रहता है और दोस्तों इसमें पानी सबसे कम ही डालेंगे अगर च्छाओं में ये आप पोधा लगाते हैं तो ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे हफते में दो बार डालेंगे जिससे आपका पोधा खराब नहीं होगा और आप इसे अपने घर में लगा सकते हो जहां भी आप पूजा करते हैं ये दोस्तों बिल पत्ती का पोधा है ये शंकर भगवान को चड़ता है ये भी आप अपने मंदिर के पास लगा सकते हैं जहां भी आप पूजा करते हैं इससे हमारे घर को बहुती फायदा मिलता है और हमारे घर में सुक्षान्ती बनी रहती है और दोस्तों ये वाला पारिजात का पोधा है जो भगवान विश्नु का पोधा है ये हम अपने घर के एकदम सामने लगाया जाता है जिससे जो भी बाहर की मुसीबते आती है वो घर में नहीं आ पाती है इसमें औरेंज कलर का आगे वाइट कलर का फूल खिलता है इसका फूल दोस्तों रात को ही खिलता है और रात को ही जड़ जाता है गिरा हुआ फूल ही भगवान को चड़ता है यह पोदा हमारे घर के लिए बहुत ही शुब माना जाता है और इसे घर में लगाना बहुत ही जरूरी रहता है और दोस्तों यह क्रासुला का पोदा है जो लक्षमी वाला पोदा है ये आप अपने घर में लगा सकते हो ये घर में लगाना बहुत ही पायदेमन रहता है और वास्तु के हिसाब से भी अच्छा रहता है ये आप अपने जहां तुल्सी की पूजा करते हो उसके पास ही इसको रफना चाहिए ताकि घर में किसी भी चीज की कमी ना हो इसलिए ये पोधा लगाया जाता है ये केले का पोधा है दोस्तों हाइब्रेड वाला जिसका हैट भी छोटा रहेगा और इसे आप गमले में लगा सकते हो ये ज्यादा बड़ा नहीं होगा ये भी हमारे घर के लिए बहुत ही शुब रहता है और इसे आप छोटे पोट में लगा सकते हो ये ज्यादा बड़ा हाइट नहीं होगा छोटे ही हाइट का रहेगा और इसमें पानी भी ज्यादा नहीं लगता है और दोस्तों ये आमले का पोधा है ये भी हमारे पूजा के काम आता है बहुत सारे लोग इसे ले के जाते हैं और अपने घरों में लगाते हैं ये फलता भी है और हमारे पूजा के भी काम आता है इसलिए दोस्तों ये भी हमारे घर में एक पोधा होना बहुत ही जरूरी है ये भी सबी पोधों से बहुत ही फायदेमंद रहता है इसका पोधा आप अपने घर में लगाईए और दोस्तों ये अपराजिता का पोधा है ये भी भगवान को चड़ता है ये भी बहुत ही घर के वास्तु के इसाब से अच्छा रहता है और घर में लगाना बहुत ही और आपके डेली काम भी आएगा इसे विश्णु भगवान का विश्णु कांता पोधा भी बोलते हैं नील कंठ भी बोलते हैं आई ये दोस्तों बारों महें में खिलता रहता है और ये बेल टाइप होता है इसे आप कहीं भी लगा कर चढ़ा सकते हो और ये गुच्छो वाल प्लेन में भी आता है इसमें वाइट कलर का भी आता है आप तीनों कलर का प्राजिता लेकर अपने मंदिर के पास लगा सकते हो जाहे फिर घंदे में लगा लिजी कि ये बहुत ही ज़ादा फूल देता है और इसकी फूलों को दोस्तों आप ऐसे खा भी सकते हो आजकल इसके फूलों से चाय भी बनता है और इसका चाय बना के पीने से भी बहुत फायदा रहता है और ये दोनों तरह के तरीकों से यूज होता है आप इसे फूजा में भी काम आता है और आप इसे खा भी सकते हो मैडिकल में भी काम आता है दोस्तों ये सभी घर में वास्तु के हिसाब से पोदें हैं जिन्हें आप अपने घर में लगा सकते हो और अपने घर को सुख्षांती बनाएं रख सकते हो इसे लगाना बहुत ही शुग रहता है और घर में बहुत ही काम आता है आप पूजा पार्ट में डेली इन सब का पत्ता लगता ही लगता है ये तो क्रासुला को पोदा बहुत ही अच्छा रहता है दोस्तों ये घर में तो लगाना ही चाहिए इसका बहुत बहुत फाइदा है आप ये सभी पोदे जहां भी पूजा करते हैं वहां दिशा देखकर रखिएगा कोई पूरब दिशा में रखते हैं कोई पश्यम दिशा में रखते हैं तो ये बहुत ही पाइदे मन रहता है ये सभी पोदे आप अपने घर में लगा सकते हो और इसका अच्छे से देख रेख भी करना पड़ता है ताकि इसमें कोई बिमारी ना लग सके अगर दोस्तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताएंगे और शेयर भी जरूर करेंगे तब तब के लिए आप सभी को प्यार भरा नमस्कार